गाईज आईपेल दो हजार चुनाव को देखते हुए सत्रह दिनों के लिए मैच की घोशना की गई है उसके बाद सीजन के बागी मैचों का शेडियूल जारी किया जाएगा आगामी सीजन का पहला मैच 22 मार्च को मौजूदा चेंपियन चेननाई सुपर किंग्स और रोयल चेलेजर्स बेंगलो के बीच खेला जाएगा यह मैच धोनी के घरेलू मैदान चेननाई के एंच शिदंबरम स्टेडियम में खेला जाएगा आईपियल 2024 के पहले 17 दिनों के 22 मार्च से 7 अपरेल तक के मैच शेडियूल की घोशना कर दी गई है लोगसभा चुनाव के चलते यही शेडियूल जारी किया गया है इस बीच 2023 सीजन के फाइनलिस्ट गुजरात टाइटन्स अपने अभियान की शुरूआत अपने पूर्व कप्तान हार्दिक पंडिया के खिलाफ मुंबई इंडियन्स के खिलाफ मैच से करेंगे यह मैच 24 मार्च को अहम्दाबाद में खेला जाएगा टूर्नामेंट का उद्धाटन मैच रात 8 बजे शुरू होगा शाम के बाकी मैच शाम साधे 7 बजे से खेले जाएंगे जबकि दोपहर के मैच साधे 3 बजे शुरू होंगे 21 मैचों के जारी शेडिूल में 4 दिन डबल हेडर मैच होंगे बाकी दिनों में एक एक मैच खेला जाएगा डबल हेडर मैच 23 मार्च, 24 मार्च, 31 मार्च और 7 अप्रेल को खेले जाएंगे जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना इंस्टेग्राम में लगातार वीडियो हम आपके लिए मापर डालते रहेंगे ठीक है थैंक यूफर वाचिंग